हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। खबर पक्की है, पुख्ता भी है, लेकिन उस पुख्ता खबर का सही विश्लेषण आप तक पहुंचाने के लिए मैं MM BALDODIA अभिव्यक्ति के माध्यम से आपसे मुखातिब हो रहा हूं। Rajasthan State NEET UG Counselling 2021 second round initiate किया जा चुका है। सेकंड राउंड शुरू हो चुका है। अब इस सेकंड राउंड को लेकर बहुत सारे कंफ्यूजन हैं, वो स्टूडेंट्स को हैं। ये सारे कंफ्यूजन स्टेप बाय स्टेप हम इस नोटिफिकेशन के थ्रू क्लियर करेंगे। शॉर्ट टाइम ड्यूरेशन में कुछ स्पेसिफिक 4 टू 5 पॉइंट्स में आपको एक्सप्लेन करूंगा, जो आपको सेकंड राउंड की काउंसलिंग के थ्रू सही कॉलेज, आपके चॉइस का कॉलेज, आपका ड्रीम कॉलेज अलॉट करवाने में या आपको कॉलेज मिलने में आपकी हेल्प करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले मैं यहां डिस्कस आपसे कर रहा हूं, ये जो नोटिफिकेशन आपके पास आया है स्टूडेंट्स, इस नोटिफिकेशन में आपको ये कहा गया है NEET UG medical dental counselling 2021 MBBS BDS round second जो ऑफलाइन होने वाला है। जो सबसे पहली बात है वो आप ध्यान रखें, यहां जो काउंसलिंग प्रोसेस है सेकंड राउंड का वो क्या है, ऑफलाइन है, किसी ऑनलाइन के चक्कर में आप नहीं रहे। लेकिन दूसरी इंपॉर्टेंट बात, यहां जो राउंड सेकंड की काउंसलिंग है उसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म रिक्वायर्ड है, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म इनवाइट किए गए हैं वो हैव नॉट रजिस्टर्ड अर्लियर, ये उन्हीं के लिए है। Online application form filling for candidates who have not registered earlier. तो दो कैटेगरी है, देखिए, इफ यू रजिस्टर्ड, अगर आपने रजिस्टर्ड कर लिया है पहले, फर्स्ट राउंड में आपने रजिस्टर किया था, मान लीजिए आपको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ या फिर कॉलेज अलॉट हुआ है, तो आप जो है वो अपने चॉइस का कॉलेज लेने के लिए फिर से जा रहे हैं, आपको Registration की जरूरत नहीं है। लेकिन आपने पहले अगर Registration नहीं किया तो स्टूडेंट्स आप यहां से फ्रेश Registration कर सकते हैं, आपके पास फ्रेश Registration की फैसिलिटी यहां दी गई है। इसी के साथ मैं दूसरी एक और काम की बात बता दूं, फर्स्ट राउंड में आपने Registration तो किया था, लेकिन आपने वहां सिक्योरिटी अमाउंट डिपॉजिट नहीं किया था, जो भारतीय मुद्रा है 5000 एंड 10,000। ये स्टूडेंट्स अगर आपने डिपॉजिट नहीं किया था पहले, तो अब आप ये डिपॉजिट करके भी, अपना सिक्योरिटी अमाउंट डिपॉजिट करके भी सेकंड राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। क्लियर? तो देखिए यहां लिखा है, uh, those who already registered have applied, not need to register or apply again. फिर से आपको रजिस्टर नहीं करना है। जो दो मेन पॉइंट है वो मैंने आपको बता दिए हैं। आगे बढ़ते हैं, देखिए बहुत ज्यादा इस पे आपको डिस्कशन की जरूरत नहीं है। Last date deposition for application, ये ध्यान रखें, लास्ट डेट 27 ऑफ फेब है, फरवरी बहुत जल्दी खत्म हो जाती है, आप ध्यान रखें। इसके बाद आपको कहा गया all candidate willing to participate must deposit. क्या डिपॉजिट करना है? Online deposition of registration amount as per for future clause of the participate in round second counselling. ये मैंने आपको क्लियर कर दिया, या तो आपने पहले जमा करवा दिया, नहीं करवाया है तो अब आप जमा करवा दें।
इसके बाद publishing of the provisional list for the verification, physical handicap, defence personnels और एनआरआईज है उनके लिए ये है। प्रोविजनल मेरिट लिस्ट और seat matrix for offline round second, ये आप ध्यान रखें थर्ड ऑफ मार्च को आएगा। तो 3 मार्च को आपको मिलेगा सीट मैट्रिक्स जो सेकंड राउंड की काउंसलिंग होने वाली है Rajasthan State की, उसके लिए। यहां देखो स्टूडेंट्स, वेरिफिकेशन जो है उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है मैं पढ़ रहा हूं, एक तो पॉइंट नंबर 7 है document verification and seat allotment before the board. कहां आपको बुलाया है? आपको बुलाया government dental college RUHS of dental sciences Subhash Nagar, Nagar TB hospital के पीछे। तो जब टीबी हॉस्पिटल के पीछे जाएं तो अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट साथ लेके जाएं। मतलब आरयूएचएस में जब आप आरयूएचएस में जब आप रिपोर्ट कर रहे हैं तो reporting के टाइम अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को आप साथ लेके जाएं। For defence NRI candidates as per the notification to list made available on the website. ये Document Verification उन्हीं कैंडिडेट्स के लिए है। Candidate must present themselves physically और Document Verification and allotment. ये 6 तारीख को आपको वहां पहुंचना है। उसके बाद आपको दिया गया है पॉइंट नंबर 9 भी इसमें काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Seat allotment on merit along with the submission of original documents before the board at the venue RUHS College of the Dental Science Subhash Nagar behind TB hospital Jaipur. ये भी उन कैंडिडेट्स के लिए refer date wise, time wise and merit wise slot. अब देखो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन यहीं से आ रही है। आपने रजिस्टर किया था, Registration के बाद आपने स्टूडेंट्स अपना सिक्योरिटी फी डिपॉजिट कर दिया है, दोनों काम आप कर चुके हैं। फर्स्ट राउंड में आपको कॉलेज मान लीजिए अलॉट हुआ, लेकिन आप अपग्रेडेशन चाहते हैं, या फिर अलॉट नहीं हुआ सेकंड राउंड में पार्टिसिपेशन आप चाहते हैं, तो आप क्या करें, आपको कहा गया रेफर डेट वाइज, डेट, इसके अलावा टाइम और इसके अलावा स्लोट, इसकी सेपरेटली इंफॉर्मेशन आपको दी जाएगी, उसी के अकॉर्डिंग आपको पहुंचना है। और ये सेवंथ ऑफ मार्च से लेकर थर्टींथ ऑफ मार्च तक स्टूडेंट्स आपको मिल जाएगी। Clear? Refer date wise, time wise and merit wise slot list be made available at the website. मैं फिर कह रहा हूं, आप ध्यान रखें, प्रोसीजर ऑफलाइन ही है। आपको अगर फर्स्ट राउंड में सीट मिल गया है, अपग्रेडेशन के लिए आप जा चुके हैं, तब भी आपको यहां इस पॉइंट नंबर 9 के अकॉर्डिंग फिजिकली प्रेजेंट होना है। लेकिन जब भी आप प्रेजेंट हो या जाएं, उससे पहले आपको ये देखना है कि आपका डेट स्लॉट क्या है। और ये डेट और स्लॉट मुझे जहां तक लगता है, ये लगता नहीं, कंफर्म ही मान लीजिए आप, रैंक वाइज आएगा, तो आपको रैंक वाइज बुलाया जाएगा। तो जो अपग्रेडेशन के लिए अप्लाई कर चुके हैं वो भी कंफ्यूज नहीं हो, रैंक वाइज आपको बुलाया जा रहा है। और जिनको सेकंड राउंड में ही अलॉट होना है उनको भी स्टूडेंट्स रैंक वाइज बुलाया जा रहा है। तो आप अपनी रैंक के हिसाब से वहां पधारें, जो रैंक आपकी दी गई है उसके अकॉर्डिंग आप वहां पहुंचे। Physical reporting, document checking and verification जो है ये new academic block SMS medical college Jaipur में होगा, टीबी हॉस्पिटल के पीछे। तो क्या होना है, देखिए आपसे कहा गया है वहां आपको क्या करवाना है, वहां ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो है उनको देख जमा करवाना है। फिजिकल Reporting जो है ना, Document चेकिंग Verification, ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है उसको इंक्लूड करते हुए आपको करवाना है, ठीक है। New academic block SMS medical college Jaipur. तो ये कुछ इंफॉर्मेशन थी। और फाइनली देखिए इसको हम देख लेते हैं, इसमें final all registered candidates who wish to participate in round second offline counseling must present themselves personally. तो आपको वहां पहुंचना है, you should present और अपीयर पर्सनली, वहां खुद जाएं। To participate print entry ticket through candidates log in and carry the same. तो आपको जो वेबसाइट पर एंट्री करने के बाद जो लॉग इन टिकट मिलेगा वो एक तरीके से आपका जो है वो पास है, पासेज है, वो आपको लेके जाना है। उसके बाद कहा गया है round second allotment on merit point of the candidate, no registration shall be accepted even if candidate get same seat allotted in round first और get upgrade allotted in fresh seat in round second. आपको कहा गया है no registration shall be accepted even if the candidate gets the same seat. आपको पहले राउंड में भी मेडिकल कॉलेज मिला मान लीजिए एसपीएमसी, सेकंड राउंड में भी कॉलेज मिला एसपीएमसी। इस केस में अब आपके पास ऑप्शन नहीं है, अब आपके पास चांस नहीं है कि आप जो है वो फ्रेश उसके लिए जाएं। It is clarified that no registration will be accepted from both round first as well as second allotted candidates after passing over the candidates merit point. तो कैंडिडेट का जो मेरिट पॉइंट है उसके बाद में वो पासेज अलाउ नहीं किया जाएगा। यहाँ जो, अ, सेवन है registration last date submission round first allotted, एक तारीख को एक मार्च को आपको दिया गया। After this registration if any shall be accepted not only at the spot candidate merit point at the time of physical round second allotment. तो देखो कंक्लूजन फिर मैं बोल रहा हूं, पांच बातें हैं। राउंड फर्स्ट में आपने Registration कर लिया था, लेकिन अगर सिक्योरिटी अमाउंट डिपॉजिट नहीं किया तो आप सिक्योरिटी अमाउंट डिपॉजिट करिए और राउंड सेकंड के काउंसलिंग के लिए चले जाइए। उसके बाद में तीन बातें हैं। सबसे पहली बात, Verification फिजिकल होने वाला है, काउंसलिंग प्रोसेस आपका ऑनलाइन होने वाला है, और इसके अलावा स्टूडेंट्स जो डॉक्यूमेंट्स के Verification है, पॉइंट नंबर सेवन में आपको फिजिकल हैंडीकेप्ड और एनआरआई जो कैंडिडेट्स हैं, डिफेंस पर्सनल्स हैं, उनके बारे में दे रखा है। और इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट जो मैंने ब्लॉक में यहाँ मेंशन किया है वो है राउंड फर्स्ट और सेकंड में अगर आपका अलॉटमेंट सेम रहता है और उसके बाद आप चाहते हैं कि अब आप जो है वो सीट रिजाइन कर दें, सेम सीट अगर आपको अलॉट हुआ है, फ्रेश सीट राउंड सेकंड में अगर आप, अ, जो है वो लेना चाहते हैं तो ये जो है वो आप एक्सेप्टेबल नहीं होगा। After round second allotment on merit point of the candidate, no registration shall be accepted नए Registration एक्सेप्ट नहीं किए जाएंगे। Even if the candidate gets the same seat, अगर कैंडिडेट को वही सीट फिर से मिल जाती है अलॉटेड इन राउंड सेकंड, ये कंडीशन होती है। और gets upgraded, gets upgraded allotted a fresh seat in round second, तो राउंड सेकंड के बाद आपके पास ऑप्शन नहीं है जो आपको यहां दिया गया है। तो ये था Rajasthan State की सेकंड राउंड की काउंसलिंग का डेटा। जल्द ही ऑल इंडिया कोटे की जो काउंसलिंग है उसका भी रिजल्ट आने वाला है। प्रोविजनल लिस्ट या रिजल्ट जैसे ही आता है हम आपसे फिर मिलेंगे। तब तक के लिए एंजॉय करिए, बी सेफ, थैंक यू।